हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट्स जिन्होंने जेबीटी या डीएलएड का डिप्लोमा किया हुआ है या आप किसी और स्टेट से भी हैं, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड स्पेशली, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर हिमाचल से ही हैं, तो, तो आपको पता है कि हिमाचल में काफ़ी समय से जेबीटी के कमीशन की भर्ती नहीं हो रही है जेबीटी टीचर्स की। तो आपके पास मौका है चंडीगढ़ में जेबीटी टीचर्स की जॉब करने का। REGULAR BASIS पे जूनियर बेसिक टीचर्स की पोस्ट्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी के लिए। इसके लिए क्या-क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहेगी और क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा, सारी डिटेल में हम जानेंगे। कब अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करेंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके कर लें। तो आप अप्लाई कर सकेंगे आप इसको चौबीस एक दो हज़ार चौबीस से और लास्ट डेट रहेगी इसकी उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक। और आप लेट फीस के साथ अगर आप डिले करते हैं तो बाईस तक आप फीस इसकी सबमिट कर पाएंगे, लेट फीस लगेगी। लेकिन टोटल तीन सौ छियानवे पोस्ट्स के लिए ये भर्ती कंडक्ट करवाई जा रही है। जेबीटी की है तो क्लास वन से फिफ्थ तक रहेगा इसमें। जनरल की वन सेवेंटी नाइन पोस्ट हैं, ओबीसी की नाइन्टी फोर, एससी की एट्टी फोर, ईडब्ल्यूएस की thirty nine and total three ninety six post हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें अगर तो the for the post of JBT, तो जैसा हिमाचल में होता है कि ट्वेल्थ बेस पे होती है, यहाँ पे आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ग्रेजुएशन कंपलसरी है। साथ में ऑब्वियसली आपके पास दो साल का डीएलएड या जेबीटी का डिप्लोमा होना चाहिए, recognised by NCTE, National Council of Teacher Education के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए। और साथ में आपका जो है centre teacher eligibility test CTET आपका क्वालिफाई होना चाहिए, paper one, okay, paper one जो जेबीटी के लिए होता है। और साथ में आपके पास कंप्यूटर कोर्स का डिप्लोमा होना चाहिए एटलीस्ट एटी आवर्स का, ओके, कोई किसी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से वेरीफाइड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने कहीं से भी किया होगा तो ऐसा नहीं चलेगा। जैसे डोइक का डिप्लोमा चल पड़ेगा, जैसे जिसको अब नाइलेट कहते हैं, ओके, जैसे ओ लेवल का, ए लेवल का या कोई और डिप्लोमा है, ट्रिपल सी है, तो ये डिप्लोमा इसमें वैलिड होते हैं। तो ऐसा डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। साथ में जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया है वो आपका रिटन टेस्ट पे ही, जो ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होगा आपका, उसी के बेसिस पे होगा जो आपके मार्क्स ऑब्टेन करेंगे आप, ओके। और इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अगर सिलेबस की बात करें तो आपका एग्जामिनेशन डेढ़ सौ नंबर का होगा, वन फिफ्टी मार्क्स का, और आपके पास क्वेश्चन भी वन फिफ्टी ही रहेंगे और टाइम भी आपके पास एक सौ पचास मिनट ही रहेंगे, जैसे एच पी टेट में होता है। लेकिन इसके सिलेबस की बात करें तो इसका सिलेबस काफ़ी वाइड है, जैसे उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है। पंद्रह पंद्रह के प्रत्येक सेक्शन में इन्होंने पूरा सिलेबस डिवाइड किया है। सबसे पहले जनरल अवेयरनेस है, जीएस पंद्रह नंबर की पूछी जाएगी।
रीजनिंग एबिलिटी पंद्रह नंबर की, अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह मार्क्स की, टीचिंग एप्टीट्यूड जिसमें पैडागोजी आती है, ओके, पैडागोजी पंद्रह नंबर की, information and communication technology ICT, ये कंप्यूटर के पंद्रह क्वेश्चन होंगे आपके पास। इसके बाद test of English language and comprehension दस लैंग्वेज दस नंबर की जो है इंग्लिश लैंग्वेज से क्वेश्चन होंगे। Most important test of Punjabi language and comprehension, दस क्वेश्चन आपके पास पंजाबी लैंग्वेज के होंगे। अब जो हिमाचल से हैं, उत्तराखंड से हैं, जिनको पंजाबी नहीं आती, उनके लिए यहाँ पे ये रुकावट हो सकती है। ओके, तो पंजाबी नहीं आती है तो आपको और सेक्शंस में बहुत अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा इन दस नंबर को ओवरकम करने के लिए, ओके, इनकी भरपाई करने के लिए। आ, हिंदी के आपके पास दस क्वेश्चन होंगे, मैथमेटिक्स पंद्रह क्वेश्चन। अब अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह यहाँ अलग से दिया है, मैथमेटिक्स अलग से दिया है यहाँ पे इन्होंने। जनरल साइंस के पंद्रह क्वेश्चन और सोशल साइंस के भी पंद्रह क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चन जो है टेंथ स्टैंडर्ड तक के रहेंगे, ओके, यानी कि इनका लेवल अच्छा होगा। टेंथ स्टैंडर्ड का मतलब है कि आपका काफ़ी अच्छा लेवल होता है। एंड मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे आपके फोर्टी परसेंट। अगर आपके फोर्टी परसेंट से कम मार्क्स आते हैं, जैसे डेढ़ सौ में से आपके पास आपके सिक्सटी से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए डेढ़ सौ में से, डेढ़ सौ का चालीस प्रतिशत यानी साठ नंबर आपके कम से कम होने चाहिए, तभी आप मेरिट में आएंगे। अगर साठ से कम होते हैं डेढ़ सौ में से, तब आपकी मेरिट में आप आएंगे ही नहीं। ओके, कम से कम सिक्सटी से तो आपके मार्क्स कम से कम होने चाहिए। और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि आप जैसे आपको अगर पंजाबी लैंग्वेज नहीं आती तो आप तुक्के भी नहीं मार सकते यहाँ पे, क्योंकि वन फोर्थ यहाँ पे यानी कि पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपके कटेंगे आपके एक क्वेश्चन के गलत होने पे। ओके, तो नेगेटिव मार्किंग भी है मोस्ट इंपॉर्टेंट। और आपका लैंग्वेज जो एग्जामिनेशन की रहेगी क्वेश्चन पेपर की, वो बाइलिंगुअल होगा हिंदी में और इंग्लिश में। Okay, except for the language paper, जैसे अब पंजाबी है वो तो पंजाबी में ही रहेगी ऑब्वियसली। ओके, तो ये इसका पूरा सिलेबस है। एज लिमिट की अगर बात करें तो आपकी एज होनी चाहिए इक्कीस से सैंतीस वर्ष। डेट यहाँ पे देख सकते हो आप एक एक दो हज़ार चौबीस। तो आपकी एटलीस्ट इक्कीस वर्ष आपकी एज होनी चाहिए और सैंतीस वर्ष जो है मैक्सिमम। अगर फीस की बात करें तो फीस जो है नॉन रिफंडेबल है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं आप तो आपकी हज़ार रुपये फ़ीस लगेगी। अगर आपकी एससी हैं आप तो आपकी पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी। ओके, अप्लाई करने का बता दिया आपको, बाईस दो दो हज़ार चौबीस तक आप अप्लाई कर पाएंगे, दोपहर के दो बजे से पहले तक। वेबसाइट है इसकी, यहाँ से आप नोट कर लीजिए। इस पीडीएफ का लिंक मैं Telegram पे डाल दूंगा, तो Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको Telegram को ज्वाइन कर सकते हो, इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ये पूरा शेड्यूल है। आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपके पास CTET का एग्जामिनेशन है, का सर्टिफिकेट है, CTET और कंप्यूटर का डिप्लोमा, साथ में ग्रेजुएशन। और नंबर फोर्थ है जो है जेबीटी का डिप्लोमा। ओके, तो ये चार क्राइटेरिया आपके फुलफिल होने चाहिए। CTET, कंप्यूटर डिप्लोमा जो कि गवर्नमेंट के किसी इंस्टीट्यूट से होना चाहिए, साथ में ग्रेजुएशन और ऑब्वियसली मोस्ट इंपॉर्टेंट है जेबीटी का कोर्स का जो है सर्टिफिकेट। तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। काफ़ी अच्छी सीट्स हैं। इसका हमने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व किया हुआ है, तो उसका लिंक भी मैं यहाँ पे डाल दूंगा, तो आप उसको भी देख सकते हो कि पेपर का स्टैंडर्ड कैसा होता है। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है अगर आपने तो सब्सक्राइब कर सकते हो। God bless you all.